दोस्तों, हमारी आज की कहानी एक ऐसे बच्चे के बारे में है जिसने एक लड़की के साथ किया बहुत ज्यादा गलत, साथ ही उस लड़की के दो बॉयफ्रेंड्स को भी मार दिया जान से। इवन वो बच्चा इतना बड़ा साइको था कि उसने अपने बेस्ट फ्रेंड तक को भी मार दिया। सो मुझे लगता है कि अगर आपने ये स्टोरी नहीं देखी तो शायद बहुत बड़ा थ्रिलर मिस कर दिया। पर दोस्तों, video पे आने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपनी video देखने का रिस्पॉन्स जरूर दें, video को लाइक या डिसलाइक करके या फिर अपने ओपिनियन कमेंट में देके। एंड दोस्तों, मूवी शुरू करने से पहले आप सभी लोगों को Fact Concept की तरफ से very very happy new year. भगवान करे आप और आपकी फैमिली के लिए ये साल सभी सालों से बहुत ज्यादा अच्छा हो और इस साल आप जो भी चीज जिंदगी में पाना चाहते हो वो चीज आपको मिल जाए। भगवान से मैं आपके लिए ऐसी प्रे करता हूँ। So keep support and keep love. So now come to the movie. Movie की स्टार्टिंग में हम एक हस्बैंड वाइफ को देखते हैं जो आज Christmas डे सेलिब्रेट करने के लिए बाहर जाना चाहते थे, तो इसलिए उन्होंने अपने बेटे ल्यूक की बेबी सिटिंग के लिए एक लड़की को बुलाया था और इस लड़की का नाम एस्ले होता है। और एस्ले ने बचपन से ही ल्यूक की बेबी सिटिंग की है, लेकिन ये ल्यूक कोई बच्चा नहीं, बहुत बड़ा खिलाड़ी है। देखिए कैसे। अब पेरेंट्स के घर से जाते ही ल्यूक एस्ले से बोलता है कि मुझे मूवी देखनी है, तो एस्ले बोलती है जा बेबी ये तेरा ही घर है, आराम से देख, कोई भी मूवी देख। पर एस्ले बोलता है कि मुझे तुम्हारे साथ मूवी देखनी है। पर बच्चे के रिक्वेस्ट करने पे एस्ले उसकी बात मान लेती है और उसके साथ बैठ जाती है। लेकिन ल्यूक मूवी देखने की बजाय एस्ले को ही देखे जा रहा था, मतलब ऐसे कि कहीं ना कहीं कि वो एस्ले को लाइक कर रहा है, कि तभी वो एस्ले को किस करने लगता है। लेकिन एस्ले ल्यूक से बोलती है कि बच्चे पहले अंडे से तो बाहर निकल। पर ल्यूक को ये बुरा लग जाता कि उसने उसे बच्चा कहा, इसलिए थोड़ी देर बाद वो एक वाइन की बोतल लेके वहाँ आता है और उसको पीता है ताकि एस्ले को लगे कि ये बच्चा नहीं बहुत मैच्योर हो चुका है। लेकिन एस्ले ल्यूक से बोतल छीन के किचन में रखने जाती है कि तभी उसे उसके बॉयफ्रेंड का कॉल आ जाता है। तो एस्ले किचन में खड़े खड़े ही वाइन पीने लगती है। अब दोबारा से ये दोनों लोग मूवी देख रहे होते हैं कि तभी वहाँ एक कॉल आता है जिसे एस्ले उठाती है और सामने वाला आदमी एस्ले को बोलता है कि मैं तुम दोनों को देख सकता हूँ। अब ये सुन एस्ले काफी डर जाती है, तो इसलिए वो विंडो से बाहर देखती पर उसे कोई नहीं दिखाई देता। अब जैसे ही वो दोबारा से पीछे मुड़ती है तो उसे वहाँ एक सांता क्लॉज का स्टैचू रख दिखाई देता है। अब ये देख वो घबरा जाती है, तो इसलिए जल्दी से वो ल्यूक के पास आती है और उससे फोन मांगती है कि वो पुलिस को फोन कर सके, पर ल्यूक से वो फोन एक्वेरियम में गिर जाता है कि तभी उनकी डोरबेल बजती है। अब ये दोनों लोग डरते हुए डोर ओपन करते हैं पर वहाँ कोई नहीं होता। पर गेट बंद करते समय अचानक से ल्यूक का फ्रेंड ग्रेडी उसके सामने आ जाता है और वो काफी खुश होता है कि उसने इन दोनों को डरा दिया। तो एस्ले ग्रेड से पूछती है कि अभी कॉल तुमने ही की थी और वो बाहर सेंटा का स्टैचू भी तुमने ही रखा था। तो ग्रेड बोलता है नहीं, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। कि तभी उन्हें ऊपर से किसी चीज की आवाज आती है जिससे एस्ले को कंफर्म हो गया था कि ग्रेड के अलावा कोई और है जो उन्हें नुकसान पहुंचाना चाहता है। अब इस डर से एस्ले दूसरे फोन से पुलिस को कॉल करती है पर फोन में नेटवर्क ही नहीं होता, जिसके बाद ये सभी लोग लैपटॉप के थ्रू पुलिस से कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन लैपटॉप में नेट नहीं होता। जिसके बाद एस्ले गाड़ी लेके पुलिस के पास जाने की सोचती है पर गाड़ी की भी किसी ने हवा निकाल दी थी। अब ये देखो काफी घबरा जाती है, इसलिए जल्दी से अंदर आके गेट बंद कर लेती है। पर ऊपर से ग्रेड एक ईंट लेके आता है जिसपे लिखा था you leave you die, मतलब तुम अगर घर से बाहर निकली तो मारी जाओगी। अब ये पढ़ ग्रेड काफी घबरा जाता है, इसलिए वो भागते हुए घर से निकल जाता है कि तभी एक गोली चढ़ने की आवाज़ आती है और ग्रेड गिर जाता है। मतलब ग्रेड को किसी ने मार दिया था। अब गोली की आवाज़ से ल्यूक और एस्ले काफ़ी डर जाते हैं कि तभी ल्यूक एस्ले से बोलता है कि मेरे डैड के पास भी एक गन है जो उनके ऊपर रूम में रखी है। अब ये दोनों लोग ल्यूक के डैड के रूम में उनकी गन लेने जाते हैं कि तभी ये लोग देखते हैं कि घर में कोई घुस आया है जो टॉर्च लेके हर रूम की तलाशी ले रहा है। अपने डैड के रूम से गन ले आता है और गन के साथ ये दोनों लोग ल्यूक के एक कबड़ में छिप जाते हैं। पर ल्यूक के रूम में रखा एक खिलौना कुछ आवाज़ करने लगता है जिसे सुन के वो किलर इनके रूम में आ जाता है और उन्हें ढूँढने लगता है कि तभी एस्ले नोटिस करती कि इस किलर ने जो मास्क पहना हुआ है वो किसी और का नहीं बल्कि ल्यूक का ही मास्क है। तो ये देख एस्ले समझ जाती है कि ये और कोई नहीं बल्कि ग्रेड ही है तो इसलिए वो जल्दी से बाहर आती है और उसे अपना मास्क हटाने को बोलती है और वो असल में ग्रेड ही निकलता है। तो एस्ले ग्रेड से बोलती है कि तुमने ये सब कुछ क्यों किया? तो ग्रेड ल्यूक की सारी सच्चाई एस्ले को बता देता है। वो बताता है, उसने ही मुझसे ये सब कुछ करवाया है ताकि वो तुम्हें इम्प्रेस कर सके, ताकि तुम उसे बच्चा ना समझो। अब ये सुन एस्ले ग्रेड को काफ़ी डांटती है और बोलती है कि तुम्हें ये असली गन लाने को किसने कहा था? वो तो पागल है, तुम भी उसकी बातों में आ गए। अब एस्ले ल्यूक के पेरेंट्स को कॉल करने के लिए नीचे जाती है, पर एस्ले जैसे ही जीने पे पहुँचती है तो ल्यूक उसको बहुत तेज थप्पड़ मारता है, जिससे एस्ले जीने से नीचे गिर जाती है और बेहोश हो जाती है और जब उसकी आँख खुलती है तो खुद को एक चेयर पे बंधा हुआ पाती है। अब ल्यूक एस्ले को बोलता है कि तुम्हें हमारे साथ एक गेम खेलनी होगी, पर एस्ले बोलती है, तुम लोग मुझे छोड़ दो, वरना ल्यूक तुम्हारे पेरेंट्स घर आएँगे तो मैं उनको सब कुछ बता दूँगी। और इसे सुनकर ग्रेड की फट जाती है, पर ल्यूक उसे मना लेता है और वो रुक जाता है कि तभी उन्हें डोरबेल की आवाज़ आती है। अब ल्यूक अकेला गेट पे देखता है कि कौन है, पर वहाँ एस्ले का बॉयफ्रेंड रिकी आया होता है। अब ल्यूक उसको बोलता है कि एस्ले यहाँ से चली गई है, पर रिकी उसकी बात नहीं मानता और उसे धक्का देते हुए घर के अंदर आ जाता है और एस्ले को ढूँढने लगता है और ल्यूक भी उसके पीछे पीछे होता है कि तभी वो एक बेसबॉल से रिकी पे अटैक करता है, पर रिकी खुद को बचा लेता है और ल्यूक को पकड़ के डराता धमकाता तू ये क्या कर रहा है और एस्ले कहाँ पे है? कि तभी वहाँ ग्रेड आ जाता है और रिकी की तरफ़ शॉर्ट गन पॉइंट कर देता है और बोलता है उसे छोड़ दो वरना मैं इसे चला दूँगा। अब रिक्की जान जाता है कि ये बच्चा है और ये कुछ भी कर सकता है, पर इस मौके का फ़ायदा उठाकर ल्यूक दोबारा से रिक्की पे अटैक कर देता है और रिक्की बेहोश हो जाता है और जब उसकी आँखें खुलती हैं तो वो एस्ले के साथ ही दूसरे चेयर पे बंधा होता है, जिसके बाद ल्यूक एस्ले को बताता है कि मैंने ही रिकी को यहाँ बुलाया था। अब ये सुन ग्रेड काफ़ी डर जाता है और बोलता है कि तुम ऐसे बेवकूफपना क्यों कर रहे हो और ये सब क्या है? पर ल्यूक ग्रेड को समझा के साइड कर देता है। इससे पहले जब ल्यूक रिकी को रोकने उसके पीछे गया था तो इसी दौरान एस्ले ने चालाकी से एक कांच का टुकड़ा उठा लिया था कि मौका मिलते ही वो अपनी टेप काट लेगी। इसके बाद ल्यूक एस्ले के दूसरे बॉयफ्रेंड जैनमी को कॉल करके वहाँ इनवाइट करता है और बोलता है कि तुम्हें एस्ले ने बुलाया है। इसके बाद ल्यूक रिकी को हॉल में लेके जाता है और उसके ऊपर दूर से एक पेंट का भरा हुआ डिब्बा मारता है और अगर वो डिब्बा गलती से रिकी के सिर पर लग जाता तो वो डेफिनेटली मर जाता, पर वो मिस हो जाता है। अब ये देख गैरेट भी काफ़ी डर जाता है कि ल्यूक ये सब कुछ क्यों कर रहा है। अब रिक्की ग्रेड से काफ़ी मिन्नतें करता है कि प्लीज़ मुझे अभी जाने दो, मैं किसी को कुछ भी नहीं बताऊँगा। और वो चिल्लाते हुए एस्ले को आवाज़ लगा रहा था कि एस्ले मुझे बचाओ, पर एस्ले खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी कि वो रिकी को बचा सके, पर इससे पहले ल्यूक दूसरे पेंट का डिब्बा रिकी के सिर पे फेंक के मारता है और उस बेचारे का बहुत बुरी तरह से मौत हो जाती है। और ये दृश्य इतना घिनौना था कि हम इसे दिखा भी नहीं सकते। और रिकी के इस मौत से ल्यूक के फेस पे एक अजीब स्माइल आती है, मतलब ऐसा लग रहा था जैसे उसे किसी भी तरह का डर है ही नहीं कि वो पकड़ा जाएगा या कुछ भी। पर इसी दौरान एस्ले खुद को छुड़ाने में कामयाब हो जाती है और वो ल्यूक की गन लेके ल्यूक को डराने लगती है कि तुमने ये क्या किया। पर ल्यूक को गन देख के भी डर नहीं लगता क्योंकि उसकी गन खाली थी, तो इसलिए एस्ले ल्यूक से बचने के लिए उस घर से भाग जाती है। पर गैरेट उसे पकड़ लेता है, जिसके बाद ल्यूक उसे घर में लाके दोबारा से एक चेयर पे बांध देता है। पर तभी एस्ले का दूसरा बॉयफ्रेंड जैन में भी बाहर आ चुका था, तो ल्यूक बाहर आके जैन में से एक सॉरी लेटर लिखवाता है और बोलता है कि ये एस्ले तुमसे मांग रही है, और उसके लेटर लिखते ही वो उसे वहीं पेड़ से लटका के मार देता है। पर अंदर ये सब कुछ गैरेट को काफी डरावना लग रहा था, ओवर लिमिट लग रहा था, तो इसलिए वो एस्ले को खोलने लगता है। पर तभी ल्यूक आ जाता है और ये देख वो अपने दोस्त से बोलता है कि तूने मेरे साथ ही गद्दारी की, और वो उसे भी मार देता है। एस्ले को चाकू मारता है और पूरा घर और सारी चीजें इस तरह से प्लान करता है जैसे देखने वाले को ये लगे कि ये सब कुछ एस्ले के बॉयफ्रेंड ने किया है। जिसके बाद वो खुद एक शरीर ज्यादा बन के अपने रूम में जाके सो जाता है। और जब ल्यूक के पेरेंट्स घर आते हैं तो वो ये सब कुछ देख के चिल्लाते हुए ल्यूक के रूम में जाते हैं, जहाँ वो देखते हैं कि ल्यूक बिल्कुल सेफ है और सुरक्षित है, और वो अपनी मॉम की गोद में ऐसे शो कर रहा था जैसे कि उसे कुछ भी इन सब के बारे में पता ही ना हो। लेकिन ल्यूक के लिए बुरी खबर तो ये होती है कि पुलिस वाले ल्यूक के डैड को बताते हैं इनमें से एक जना जिंदा है और अब हम उसे हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं, और ये शख्स कोई और नहीं बल्कि एस्ले थी। और एम्बुलेंस में बैठते समय एस्ले ल्यूक को मिडिल फिंगर दिखाती है और बाद में ल्यूक अपनी मॉम को बोलता है कि मुझे एस्ले की फिक्र हो रही है और मुझे उससे मिलने हॉस्पिटल जाना है। बाकी ये सब कुछ तो हम जानते ही हैं कि अब ल्यूक एस्ले से हॉस्पिटल मिलने क्यों जाना चाहता है, ताकि वो उसे मार सके और उसकी सच्चाई किसी के सामने ना आए। सो इसी के साथ इस मूवी का यही एंड होता है।